जय श्री कृष्ण। इस चैनल के माध्यम से आपने अभी तक विष्णु के अवतार के बारे में जाना। भगवान विष्णु के दस अवतार में से नौवां अवतार भगवान बुद्ध का है। भगवान बुद्ध ने लोगों को मध्यम मार्ग का उपदेश दिया। उन्होंने दुख और उसके कारण और निवारण के लिए अष्टांगिक मार्ग समझाया। उन्होंने अहिंसा पर बहुत ज़ोर दिया। उन्होंने यज्ञ और पशु बलि की निंदा की। आइए भगवान बुद्ध के बारे में और भी बातें जानते हैं। भगवान बुद्ध का जन्म इक्ष्वाकु वंशीय क्षत्रिय शाक्य कुल के राजा शुद्धोदन के घर में हुआ था। उनकी माता का नाम महामाया था, जिनके जन्म के सात दिन के बाद उनकी माता का निधन हो गया था। उनका पालन महारानी की छोटी सगी बहन महाप्रजापति गौतमी ने किया। गौतम बुद्ध का नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ बचपन से ही अत्यंत करुण हृदय वाले थे। वह किसी का भी दुख नहीं देख सकते थे। 21 वर्ष की आयु में सिद्धार्थ विवाह उपरांत एकमात्र प्रथम नवजात शिशु राहुल और धर्मपत्नी यशोधरा को त्याग कर संसार को जरा मरण दुखों से मुक्ति दिलाने के मार्ग एवं सत्य दिव्य ज्ञान की खोज में रात्रि में राजपाट का मोह त्याग कर वन की ओर चले गए थे। वर्षों की कठोर साधना के पश्चात बोध गया में बोधि वृक्ष के नीचे उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और वे सिद्धार्थ गौतम से भगवान बुद्ध बन गए। आइए ये बात भी जानते हैं कि भगवान विष्णु ने बुद्ध अवतार क्यों लिया था। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक समय दैत्यों की शक्ति बहुत बढ़ गई थी। उन्होंने देवताओं के निवास स्वर्ग पर कब्जा कर लिया था। देवता दैत्यों के सामने कमज़ोर पड़ने लगे, तब भगवान विष्णु जी ने देवताओं के हित के लिए भगवान बुद्ध का रूप धारण किया था। देवता युद्ध में उनका मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। अपनी जान बचाने के लिए उन्हें देवधाम स्वर्ग छोड़कर जाना पड़ा, जहाँ दैत्यों ने कब्जा कर लिया। हालाँकि दैत्यों को यह डर था कि कहीं दोबारा देवता स्वर्ग पर कब्जा न कर लें, इसके लिए वे देवराज इंद्र के पास गए। उनसे अपना राज्य कायम रखने के लिए उपाय पूछा।
इंद्रदेव ने भी बिना किसी छल कपट के बताया, अगर वे यज्ञ व वेद के अनुसार आचरण करेंगे तो उनके स्वर्ग पर जीत हमेशा बरकरार रहेगी। इंद्र की सलाह से दैत्यों ने महायज्ञ व वेद के अनुसार आचरण शुरू कर दिया, जिससे उनकी शक्ति और बढ़ने लगी और वे अपने स्वरूप के मुताबिक उपद्रव करने लगे। यह देख भयभीत देवता मदद की गुहार लेकर भगवान विष्णु की शरण में पहुँचे। विष्णु जी ने देवताओं को मदद का वादा किया। भगवान स्वयं बुद्ध का रूप धारण कर प्रकट हुए। उनके हाथ में मर्जनी थी और वे रास्ते को साफ करते हुए आगे बढ़ रहे थे। भगवान बुद्ध दैत्यों के पास गए और उनसे यज्ञ न करने की बात कही। बुद्ध जी ने कहा कि यज्ञ करना उचित नहीं है, इससे जीवों को नुकसान पहुँचता है। यज्ञ की आग में न जाने कितने जीव जल जाते हैं। मैं स्वयं जीव हिंसा से बचने के लिए रास्ते को साफ करते हुए चलता हूँ। दैत्यों को इंद्रदेव की धर्म कर्म की राह पर चलने की बात याद आई। दैत्यों पर भगवान बुद्ध के उपदेशों का ऐसा असर हुआ कि उन्होंने वेद आचरण व यज्ञ करना बंद कर दिया। ऐसा करने पर दैत्यों की शक्ति धीरे धीरे कम होने लगी। यह देख देवताओं ने दोबारा दैत्यों पर हमला करके स्वर्ग हासिल कर लिया। इस तरह भगवान बुद्ध ने सृष्टि का मंगल किया। माना जाता है कि बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महाराज शुद्धोदन के यशस्वी पुत्र गौतम बुद्ध के रूप में ही भगवान का अवतार हुआ था, जैसा कि संसार में प्रसिद्ध है। बुद्ध कोई व्यक्तिगत नाम नहीं है, यह एक सम्मानजनक उपाधि है। इसका अर्थ होना होता है जागृत व्यक्ति। जब बुद्ध जी को अपनी शिक्षाओं को एक शब्द में समेटने के लिए कहा गया तो उन्होंने कहा जागरूकता। बुद्ध जी को महान चिकित्सक भी कहा जाता है, क्योंकि वे मुख्य रूप से मानव पीड़ा के कारण की पहचान करने और इसे खत्म करने का तरीका खोजने के लिए जाने जाते हैं। बुद्ध जी के अनुसार खुशी का रहस्य बहुत ही सरल है। जो आपके पास है उसे चाहना और जो आपके पास नहीं है उसकी चाहत नहीं रखना। आमतौर पर बुद्ध जी को लंबे कानों के साथ दिखाया जाता है, जो ज्ञान और समझ का प्रतीक है।
एक और ख़ास बात मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ। यदि आपने गौर किया हो तो भगवान बुद्ध के चित्रों में आपने देखा होगा उनके सर पे एक जटा जैसा कुछ होता है। जटा जो है उसके अंदर दरअसल ये उनका एक wisdom टॉम्ब कहलाता है। जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी तो उनका मस्तिष्क इतना बढ़ गया था, वो उभर कर ऊपर हो गया था, जिसकी वजह से उनका जो सर था वो ऊपर उठ गया था और बाल से ढका हुआ था, इसलिए वो हमेशा बुद्ध की फोटो में और प्रतिमा में आपको जो उठा हुआ ऊपर का भाग दिखता है वह उनको ज्ञान की प्राप्ति होने की वजह से दिखाया जाता है। मैं आशा करता हूँ ये कथा आपको पसंद आई होगी। चैनल को लाइक कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।